अगस्ट 10, 1897 में एक ऐसा पेनकिलर डिस्कवर हुआ था जो कि आज यानि कि 2018 में भी सबसे ज़्यादा यूज होने वाला पेनकिलर है और उसे पेनकिलर को थोड़ा और अच्चा बनाने के चक्कर में एक बहुती डेंजरेस और बहुती हामफूल ट्रक का डिस्कवरी हुआ और वो ड्रक है हेरोईन तो आज मैं आपको बताने वाला हुँ कि हेरोईन के डिस्कवरी के पेचे का इंटरस्टिन कहानी और वो किसने डिस्कवर किया था और हर साल हेरोईन के वज़े से क्या क्या होता है अगर आपको इसके बार में और जानना है तो देखते रहे हैं ये वीडियो हमर साथ आगे तो ये कहानी शुरू होती है 21st January 1868 से तो 21st January 1868 में जर्मन केमिस्ट फिलिक्स ओफमन का जन हुआ और उनके जो पिता थे यानि की फिलिक्स ओफमन के जो पापा थे वो एक मैनिफेक्टरर थे जर्मनी में और उसी की वज़े से फिलिक्स ओफमन के अंदर केमिकल प्रोसेजिस और मैनिफेक्टरिंग को लेकर इंट्रेस्ट जनरेट हुआ तो अभी 1889 में उन्होंने अपनी केमिस्ट्री के स्टडी करना शुरू कर दिया युनिवरसिटी ओफ म्यूनिच से और 1891 में उनको अपनी ग्रेजेशन सर्टिफिकेट मिल गई और कम से कम दो साल के अंदर ही उन्होंने अपनी प्येसडी भी कम्प्लिट कर ली यानि की 1893 को उनको अपनी प्येसडी मिल गई यह जो उनका उत्सा था यानि की फिलिक्स ओफमेन के अंदर केमिकल्स को लेकर जो उत्सा और जो नौलेज था उसको एडलफ़ॉन बेर ने बहुत जल्दी पहचान लिया एडलफ़ॉन बेर वही सांटिस्टे जिनको आगे जाकर नोबल प्रैस मिला था 1905 में कलरड आइस के उपर रिसर्च करने के लिए तो एडलफ़ॉन बेर ने फिलिक्स ओफमेन को ये सजेस्ट किया कि वो बेर कम्पनी जोइन कर ले as a फार्माक्यूटिकल रिसर्चर अभी फार्माक्यूटिकल रिसर्चर क्या होता है फार्माक्यूटिकल रिसर्चर वो होता है जो अलग अलग तरह की दवाईयों के उपर रिसर्च करता है और नहीं नहीं दवाईयों को डून निकलता है तो एडल फॉन बेर के सचेशन के ओपर ज़रा साथ सोचने के बाद 1894 में फिलिक्स ओफ मेन ने बेर कमपनी जॉइंट कर ली as a फार्माक्यूटिकल रिसर्चर तो अभी आपर एक बात आती जो कि एक नॉर्मल रिसर्चर और एक लेजंड को अलग कर दिये और वह बात यह है कि फिलिक्स ओफ मेन एक ऐसे किसम के रिसर्चर थे जो कुछ नया बनाना चाहते थे वो कुछ ऐसा बनाना चाहते थे जिससे एक revolution आया फिलिक्स ओफ मेन वह नहीं करना चाहते थे जो कि सब रिसर्चर करते हैं यानि कि पुराने medicines को modify करके नए medicines बनाना बलकि वो अपना एक नया medicine बनाना चाहते थे तो अब ही हुआ क्या कि Felix of Man के जो पिता थे यानि कि उनके जो पापा थे वो एक arthritis patient थे अभी arthritis क्या होता है arthritis वो बिमारे जिसमें patient के joints यानि कि elbows, shoulders, knees उसमें बहुत ज्यादा pain होता है और stiffness आजाती यानि कि वो अपने joints को हिला भी नहीं सकते तो Felix of Man के जो पिता थे वो एक arthritis patient थे और उसी के कारण वो अपनी जगर से हिल भी नहीं सकते थे और उनको बहुत ज्यादा दर्द होता था तो उस time के जो pain killers थे यानि कि उस time पे जो pain killers थे वो इतने बराबर नहीं थे यानि कि वो बिल्कुल भी ठीक नहीं थे वो patient को और भी बुरा feel कराते थे और उसके अलग side effects भी होते थे तो यही पर पूरी story टर्न लेती है अभी physics of man एक नया pain killer बनाने की research में लग जाते है और उनकी जो research है वो उनको एक chemical के उपर लाके पहुचा थी है और वो chemical है salicylic acid तो यह जो salicylic acid है वो विलोटरी की bark में मिलता है अभी bark क्या होता है? bark ठीका सबसे भारवाला हिस्सा होता है पर salicylic acid की discovery 1830 में ही हो चुकी थी और 1859 में researchers को success मिल गई थी उसको chemical form में extract करने की पर 1859 में salicylic acid से pain killers बने और वो जो pain killers से वो ऐसे थे जो खाने से पेट में दर्द होता था और उसके side effects भी होते थे तो अभी Hoffman ने एक ऐसा तरीका ढूण निकाला जो की लोगों के लिए safe हो तो उन्होंने किया क्या कि उन्होंने salicylic acid में acetic acid mix कर दिया acetic acid तो आपको पता ही होगा vinegar हाँ दोस्तों हम लोग खाने में जो vinegar डालते उसमें 5% acetic acid होता है और बाकी सब पानी होता है तो acetic acid मिलाने के बाद उन्होंने salicylic acid का एक बहुत ही pure और बहुत ही stable form ढूण लिया August 10, 1897 में तो अभी इससे penculus बने और फिर उसकी human testing शुरू हो गई तो इसकी human testing की थी Hendrish Tracer ने Hendrish Tracer बेर्स Pharmaceutical Laboratory के head थे और वो जो pencular बना वो पूरी तरीके से perfect था और उसके ना कोई side effects से और ना ही उससे pen dard होता था बलकि वो pen को बहुत हत तक कम भी कर देता था तो acetic acid और salicylic acid को साथ में mix करने के बाद acetyl salicylic acid बना और वो जो pencular था उसको नाम दिया गया aspirin यह जो था वो था acetic acid के लिए और spirin जो था वो था spiria के लिए अभी spiria क्या है spiria एक shrub है जिसमें salicylic acid मिलता है तो अभी फिलिक्स ओफ मन ने aspirin का german pattern हासिल करने की कोशिश की पर वो reject हो गया क्योंकि salicylic acid की discovery पहले ही हो चुकी थी तो अभी हुआ क्या कि aspirin की sales बहुत ज्यादा बढ़ गई और पूरी दुन्या में aspirin popular हो गया और bear company घरगर में एक common नाम हो गया तो अभी ऐसे शुरू होता है कि heroin की discovery कैसे हुई तो bear pharmaceutical laboratory के जो head थे henrys dresser उन्होंने coding के pen killing properties के उपर research की थी coding एक drug है जो की opium से बनता है और हिंदी में opium को हम लोग अफिम भी बोलते है coding morphine का विकर पाटे अभी morphine क्या है morphine भी एक drug है जो की opium से बनता है और वो भी एक pen killer है तो henrys dresser ने Felix offman को वो same process करने के लिए कहा morphine के साथ जो उन्होंने salicylic acid के साथ किया था dresser को ऐसा लगा कि अगर वो morphine के साथ acetic acid mix कर देंगे तो उन्हें कोडिन मिलेगा पर वैसा नहीं हुआ बलकि वहाँ पर एक बहुत ली dangerous drug पॉर्म हो गया और वो drug है heroin पर heroin के लिए भी Felix offman को बेटन नहीं मिला क्योंकि 1874 में elder right नाम के एक researcher ने उसे discover किया था पर उस टाइम उस पर जादा किसने ध्यान ने दिया और उसे एक useless project करके बन कर दिया पर अभी तक होफ्मेन और ड्रेसर को heroin के dangers के बारे में पता नहीं था और उसी के कारण बेर्स ने heroin को खुले आम कर फ्री लिवर्स और पेंट किलर्स पर serious war injuries और etc के नाम पर बेशना शुरू कर दिया 1928 में होफ्मेन रिटायर हो गए और 8 February 1946 में उनका देहान्त हो गया अभी कम से कम 125 years हो गए उनके invention को पर अभी भी पूरे दुनिया में सबसे ज़्यादा यूज होने वाला पेंट किलर aspirin है aspirin ने आज तक करोड़ों लोगों की जान बचा ही है और हर साल कम से कम 1 करोड़ 50 लाग aspirin की tablets सिर्फ अमेरिका में यूज होती है पर दूसरी तरफ heroin भी उतनी ही जाने ले रही है सिर्फ 2017 में अमेरिका के 15,900 लोग मारे गए heroin के overdose की वजह से सो दोस्तो heroin हो या और किसी किसम के drugs हो वो बहुत ज़्यादा harmful होते है मैं आपको heroin के side effects बता देता हूँ सास लेले में तकलीक सोते रहना, mental disorders और बहुत कुछ जान भी चली जा सकती है तो हमें इन सारे drugs से दूर रहना चीए अगर आप बोलोगे कि भाई चलो एक बार try कर लेते क्या बुरा ही है एक बार try करने में कुछ नहीं होगा पर ऐसा नहीं है ये drugs सुपर addictive होते अगर आप एक बार ये try कर लो ना फिर आप drugs की बिना रहना ही पाओगे तो दोस्तो मैंने ये वीडियो क्यों बनाया क्योंकि आज कल के young generation में drugs वेगेरा बहुत ज़्यादा बढ़ गए है और इस वीडियो के कारण आपको पूरा knowledge मिल चुका होगा कि ये drug discovery कैसे हुआ और खुद जिसने ये drug बनाया उसने ये कभी try नहीं किया पर हम क्यों try करें फिर तो दोस्तो आज की वीडियो के लिए हम इतना ही conclude करना चाहेंगे अगर आपके मन में कुछ सवाल हो तो आप कमेंट में दरूर पूर सकते है और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए क्यों कि आगे भी एड़ से वीडियो में लाता रहूंगा धन्यवाद दोस्तो